हूखं के वी आरा हियẹर एडि पोडी रिलियान डाइमंड जापिशली बार हम लोगों ने जोहें वो एक छोटा सा एक प्याया सा ईूट किया था जहाँ बिचली बार हम लोगों ने जोहें वह की ती स्टोरेज की एंडेन दी गलेक्टिक स्पेशल की सो यहां पर मेरे पास दोनों की है एक की तो मुझे इस्तमाल हो चुकी है वो की अभी कुछ काम की नहीं है बट में की हम लोगों को यहने की दी गलेक्टिक की जो है वो आज इस्तमाल करने है येस जो में गलेक्टिक की का मैं यहां पर आज इस्तेमाल करने के लिए जाने वाला हूं ऑल राइट थोड़ा सा टेंशन हो रही है क्योंकि जो त्री पोकेमों से ना उन लोगों को जो है वह आज हमें एक रेस्क्यू करने जाना है ये लोग बताते नहीं है कि यहां पर क्या करते हैं बट क्योंकि डिस सकते हैं otherwise there is no way we can enter here so यह एक माइनस पॉइंट है कि सकते हो कि अगर आपके पास नहीं है तो आपको पता भी नहीं रहोगा कि यह लोग क्या कर रहे हैं कब से कर रहे हैं वो भी अंदाजा नहीं है एक अच्छी बात है कि हम लोग जो है वो इनको अभी आडाने के लिए आ ग है डाइड डूंट नो वेर रियली ही इस वेरीज अब जब आप लोग थेयरी पड़ोगे ना वेरीज वेरीज वेक सेकेंदा मैं एक गूगल ओपन गया हूं वेरीज वेरीज तिंगलेटिक का बहुत साहिरस ओके साहिरस अच्छा तो मैंने यहां पर सर्च कर दिया हूँ यह देखो वेरीज साहिरस इन पोकेमॉन यार गूट सेने एक पोकेमॉन उके लिए सेरस आप प्रा iote यह वेरीज वेरीज प्राइबड सेने एक लिए आपthose। looking at the Pokemon statue, अच्छाये तो, अम लोगोने, Cyrus left the capture of Ash and his friend to saturn his follow commanders, with Ash and his friend, their hostage, Cyrus went to Mount Coronet to access the Spear Pillar, using, uh, where to find Cyrus, Abhi, Cyrus, what happened to Cyrus, ah yes, what happened to Cyrus after finishing the game in our final battle with him, I watch a lot of Pokemon after growing up and Cyrus is deader than dead, okay, so, कहा जाता है कि, Cyrus, he successfully created the universe, but it's simply fading out of the existence, he goes inside the universe, claiming that it's for himself, only for Diagon Party का पाल किया रूद्टोंगे रूद्टोंगे रूद्टोंगे, okay, depends, in Diamond Pearl, he just kinda disappears and swears revenge, in Platinum, he end up going and living in the Distortion World, in US, UM, he succeeded, he's in his plan and he's transported to the Player Universe, he's then returned to his original world, okay, BDSM follow, the Diamond Pulse will disappear, okay, and the books at the Canelo suggest that if you use his eyes, your memory will be completely erased, okay, if you touch a masquerade body, your emotion will be completely drained within 3 days, if you hurt yourself, your willpower will be evaporate and you'll be unable to move a muscle after 7 days, wow, मतलब क्या-क्या है यार, मतलब क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क से मतलब कि मुझे भी आईडिया नहीं है क्या होता है उसका बट देखा जाए तो इन डायमंड पल में जब alley जाता है तो देखा जाये तो डायमंड रáइं शाइनिंग पल में उसमें ईपेन हो गया बट इन दी अदर एम में याने की प्लैटिनम में जाता है no one knows where the Cyrus is and if we look correctly तो Cyrus के बारे भी ज्यादा information भी है नहीं तो देखा जाए इन पोकेमोन अल्टरा सुन एन अंट्रमोन करेंटली हमारी वो सीरीज आईगी ज़रूर अभी तो उसमें जो है वो देखा जाए तो Cyrus की appearance होती जरूर है yes Cyrus appears तो उसमें जो है वो कहा जाता है कि उसने उसने अपनी दुनिया बना ली है and all of that stuff also but this is just a theory I guess if I assumed it so it is just a theory Pokemon Ultra Moon में तो मैं वैसे भी वो नहीं खेलने वाला हूं यहां पर Pokemon के सकते हो कि नहीं हम लोग नहीं खेलेंगे तो देखा जाए तो यहां से भी मज़ा हैगा यार मतलब कि थोड़ा सा परिशान हो गए यहां पर क्यूंकि साइरस पोकेमोन प्लाटिनम ना मुझे इतना ज़्यादा पसंद को आया था पता है यह नियू दुनिया की बात तो करता था बट पोकेमोन प्लाटिनम में जो डिस्टोर्जन वर्ड में हम लोग अंक्ट आपने एंटर हो जाते हैं और उसके बाद जो है वो कह सकते हो कि हम लोगों को बैटल करना पड़ता है कि शतषा और हम लोगों को बैटल करना पड़ता की कि अशनल के साथ recite तो वह बैटलना काफी ज्यादा डिफिकर्ट था इफ यूफ फॉलो माई पोकेमोन प्लाटीनम सीरीज ना तो आप लोगों ने अच्छे चाहिए अगर आप मेरे पुराने सस्क्राइबर हो तो आपको यादी हो मैंने पोकेमोन प्लाटीनम में जो है वो फेस्ट कैम भी किया था पोकेमोन प्लाटी थी उसमें लोगों ने रिमैचेस भी किये थे देखा जाए तो वह स्पीयर पिलर के बाद कह सकते हो कि कैसे वह आ जाता है यहाँ पर एंड देन ती गिराटिना पैटल भी करता है हम लोग के साथ वह जीत तो जाते बट उसके बाद साइरस के अपेरियंस कभी भी होई नही जाता है और यह पियर once की जिए खियाड जाने के बाद जो है जब आश यकल एपना ऑजए सकते हो कि कहते हो कि यह फेनले कर देना है तो टैंशेसकी वह स्वेंट तो की स्वेंट हो जाता है यह सारेड़ को हो जाती है Cyrus के साथ मतलब कि जब आप Pokemon के सकते हो कि Diamond and Pearl खिलोगे तो वो गायब हो जाएगा but in platinum also he will be sent to Distortion World he will be go to Distortion World वो खुद से चले जाता Distortion World में and के सकते हो कि यही शाहिद यहीं पर इसमें भी होगा वो जो है यह से गायब हो जाएगा no one knows where he is now someone claims that वो जो है यहां पर कह सकते वो appearance करेगा in future in future games जहां पर वो अपना पूरी दुनिया बनाने के बाद जो है वो बदला लेगा इन लोगों से यह सब theories है I don't know any of kind of this stuff in actual देखा जाए तो मजा आएगा यार अगर यह फिर से आ गया ना किसी भी गेम में क्रॉस ओवर हो गया ना इसका सबसे तगड़ा वो रहेगा क्रॉस ओवर एंड बातो बातो के चक्कर में ना मैंने इसको हरा भी दिया है वैसे तो देखते है गाई जार यहां पर अभी ओके इस इस वाइव अबंडेट ओके तो इसने जो है वो कह सकते हो कि हम लोगों को पर्मिशन दे दी है ओके इस यह रिवार्ड येस इसने रिवार्ड में क्या दिया है हमें एक मैस्टर बॉल और राइट वी एव अप्टेइन डी मैस्टर बॉल वॉल वॉल टू कैच हम लोग क्या खेल रहें ब्रिलियंट डाइमंड ना हां यस ब्रिलियंट डायमंड याने की विल इट विल बी एल्पुल टू कैच डिया लगा यहाश आपको तो पता ही है एक मा पोकेमोन है वो हम लोग फ्री कर सकते हैं and he is going to the Mount Coronet जहाँ पर हमारी पहली मुलाकात हुई थी ओके जहाँ पर हमारी पहली मुलाकात हुई थी वह वहाँ पर जाने वाला है याने की अगला एपिसोड जो है Of The Pokemon Brilliant Diamond तकड़ा रहेगा तकड़ा रहेगा बढ़ा रहेगा शायद से Pokemon Brilliant Diamond का एक सबसे बड़ा एपिसोड भी रह सकता है just because of the things we have to take care सबसे बड़ा एपिसोड भी रह सकता है कल महा एपिसोड भी आ सकता है मैंने कहा था ना आप लोगों से जब छोटे एपिसोड आया रहे ना तो बड़े की तयारी कर लो मैंने ऐसा ही रहा है मेरा जब मैं छोटे छोटे एपिसोड लाता हो ना तो सड़नली एक बड़ा एपिसोड आ जाता है और बूस्ट आर के सकते हो की स्पीड एड़ आप दी गेम तो वो कल आने वाला है गाई जैर एक महा एपिसोड का एलान करने वाला हूँ में कल पोकेमोन ब्रिलियंड डायमंड में कल जीद या हार का पता चलेगा माउंट कोरोनेट में हम लोगों को एक्सप्लोर करना है एंड रोकना है टीम गेलेक्टिक के लीडर एंड दे क्रियेटर साइरस हो थोड़ा सा टेंशन वाली बात इसलिया है इस वी फेल वी विल सक्सेड टू क्रियेट इस ओन वर्ड एंड मैं यह नहीं चाहता हूँ कि वो अपनी दुनिया बनाए क्योंकि अगर वो उसने बना ली तो फिर जो है वो हाँ पर हमारा काम तमाम हो जाएगा हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं वी कांट स्टॉप हिम इस एक्सेस डी डी आलगा सो उस वजह से जो है वो काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग रहेगा कल का एपिसोड देखना बिलकुल भी मिस मत कीजिएगा आप चाहते हो कि यह गेम आप खेलना पसंद करोगे इस लिंक इन डिस्रिप्शन बॉक्स बिलो कौन से इमिलेटर में खेलना चाहते हो तो आपके उपर डिपेंड है अगर आप चाहते हो कि पीसी का भी लिंक दे को तो वह फूघक और शाते हों कि में अंड्रॉड का भी लिंक दे कुलोद भी बहुत बाइन यह जो गएंड ज मैंने पहले ही एपिसोड में बताया था कि आप लोग यह पन lleๆ में अच्छी Tरीके से नहीं के सकते हो कि option ही नहीं है आपको ये गेम PC में खेलना पड़ेगा मेरे पास option नहीं था इसलिए में PC में खेल रहा हूँ वरना आपके लिए वह एक 101% में वीडियो डालता क्योंकि मैं ही नहीं खेल पा रहा हूँ तो वह आपको वीडियो भी कैसे प्रोवाइड करूं मैं यस सम बाद जो है ना ये गेम क्रेश हो जाता है और अधरवाइज कुछ चलता ही नहीं है और अगर अगर पसंद आए तो लाइक बटन दबा दीजेगा अगर आप चलाए नहीं है तो चालनों को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए मुझे फॉलो के जिएगा मेर रेड़ी इन देस्रिप्शन बिलो आइविल जसी यू इन दे नेक्स्ट एपिसोड अब दीज थोटे से मेरा गला भी आप लोग देख सकते हो कि खासी अभी थोटे सा सोल्ट रोट हो चुका है मेरा तो शायद दवाई लेनी पड़ेगी अभी लगता है थोटे सा बेसिक को इस हो गए ना मेरी आभी ओके तो आइविल सी यू इन दे नेक्स्ट एपिसोड तब तक के लिए गुट बाई कि अबाई झाल झाल झाल